करनाटका के उपमुख्यमंत्री डीके शिफकुमार ने सोचा नहीं होगा कि उनको भी कभी अपना बोर्वेल सूखने की शिकायत करनी पड़ेगी बैंगलूरू में पानी की किल्लत को लेकर सरकार की बेबसी इसी में दिखती है हम रियायती दर पर सभी लोगों को टैंकर का पानी मोहिया कराएंगे हमें इसकी चिंता है पानी की कीमत को लेकर बोर्वेल सूख गये हैं हमारे घर का बोर्वेल भी सूख गया है मार्च के शुरू में ही शहर के तालाब सूख रहे हैं बैंगलूरू سेंटरल को छोड़कर शहर में हर तरफ पानी को लेकर अफरा तफْरी मची है 5,000 से 7,000 लीटर पानी के टैंकर के लीए जहां पहले 500 रुपई से 700 रुपई लगते थे वहाँ 2,000 रुपई से लेकर 8,000 रुपई तक अब देने पड़ हैं सरकार अब टैंकरों का रेट तैय करने जा रही है पिछले साल मौनसून में बारिश लगभग 35 फीजदी कम हुई इस से बांधों और जीलों में पानी की कमी हुई इस शहर के 10,000 बोर्विल में से 40 फीजदी सूख चुके हैं शहर को हर दिन लगभग 1650 ml पानी कम मिल रहा है ऐसे में बैंगलूरू शहर की 1,25 लाग की आबादी पानी के लिए जद्दो जिहत कर रही है अब तो पानी के लिए भगवान का ही आसरा है देखिये इस जील की सता आपको दिख रही है जमीन दिख रही है एक महिने पहले तक ये सब पानी के नीचे था बारिश के लिए इंदर देवता को खुश करने की भी कोशिश चल रही है लेकिद जल प्रबंधन से जुड़े वैग्यानिकों का कहना है कि जब तक सरकार और आम लोग इच्छा शक्ती नहीं दिखाते तब तक ये समस्या हर साल आएगी जब भी मौनसून फेल होगा पानी के सीमित सोर्स हैं जैसे बारिश, बाढ़ और इस्तिमाल किया हुआ पानी जो पानी हम इस्तिमाल करते हैं उसको ट्रीट करके बहुत से काम जैसे खेती, बागवानी और निर्मान में इस्तिमाल किया जाता है यह शहर के बड़े तालाबों में से एक है सिंक टैंक यहां पानी कास्तर बता रहा है कि ये शहर किस तरह से पानी के संकट से जूज रहा है मौनसून आने तक यहां हालात कमो बेश ऐसी ही रहेंगे क्योंकि पूरे राज में पानी का संकट कुछ इसी तरह बना हुआ है बैंग्लोरू से कैमरामेन कुमार के साथ निहाल खिद्वई, इंडी टीवी एंडिया